जादुई पेड़ का जादुई लहंगा। बहुत समय पहले की बात है। प्रीतमपुर गांव में रचना अपनी मां शीला और पिता कार्तिक के साथ रहती थी और वो बहुत ही ईमानदार और समझदार लड़की थी, परंतु उसमें एक ही कमी थी कि वो थोड़ी मोटी थी और वो काली थी। अपने मोटापे से और अपने काले रंग के कारण वो अक्सर उदास रहती थी। एक दिन शीला रंजना को बाजार से कुछ सामान लाने के लिए कहती है, ये ले बेटा सौ रुपए और बाजार से अच्छी अच्छी सब्जी खरीद लाओ। नहीं माँ, मैं बहुत थक गई हूँ और अब मेरा बाजार जाने का कोई इरादा नहीं है। प्लीज सब्जी आप ले आओ और तब तक मैं घर के काम निपटा दूंगी। क्या हुआ आज मेरी क्यूट पांडा को? वो तो कभी मना नहीं करती। नहीं माँ, वो बस मैं बाहर बहुत कम जाया करूंगी, क्योंकि पहले मैं छोटी थी तब कोई भी मेरा मजाक उड़ाता था तो मुझे समझ नहीं आता था, लेकिन अब मैं समझने लगी हूँ। सभी मेरे काले रंग का मजाक उड़ाते हैं और मेरे मोटे शरीर को देखकर मुझे अनाप शनाप कहते हैं। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तो क्या हुआ मेरी क्यूट सी पांडा, लोगों का काम है बातें बनाना। अगर वो ये काम नहीं करेंगे तो कौन करेगा? और अगर तू ऐसे ही सबकी बातें सुनती रहेगी तो तू अपना काम कैसे करेगी? चल अब भाग कर जा और जल्दी से सब्जी ले आ। माँ, आप नहीं जानती गली के बच्चों को, ये सब मुझे बहुत बुरा भला कहते हैं और फिर हंसते भी हैं मुझ पर, और मैं अगर बाहर गई तो मुझे फिर से इन सब की बेकार बातें सुननी पड़ेगी। चिंता मत कर मेरी बेटी, ये जो तेरा मजाक उड़ा रहे हैं एक दिन उनके भी मुंह बंद हो जाएंगे। अभी तू जा और जल्दी से सब्जी ले आ। ठीक है माँ, मैं आपके कहने से चली जाती हूँ। ऐसे ही दिन निकल रहे थे। एक दिन रंजना के लिए एक पुलिस में लगे लड़के का रिश्ता आता है जिसका नाम विजय होता है। कार्तिक इतना अच्छा रिश्ता देखकर शादी के लिए हाँ कर देता है और लड़का लड़की को आपस में मिलने का मौका देते हैं। और कुछ दिनों बाद शादी से पहले विजय रंजना से मिलने के लिए उसे एक रेस्टोरेंट में बुलाता है। जब ये बात रंजना के पिताजी रंजना को बताते हैं तो रंजना अपने मोटापे और काले रंग की वजह से विजय से मिलने के लिए मना कर देती है। इसके बाद रंजना चुपचाप अपने कमरे में चली जाती है। ये सब देखकर कार्तिक बहुत उदास होता है और अपनी पत्नी शीला से कहता है,
रंजना की माँ, मुझ गरीब के घर पर इतना अच्छा रिश्ता चलकर आया है और बदले में वह लोग कोई डिमांड भी नहीं कर रहे हैं, पर पता नहीं क्यों हमारी बेटी इस रिश्ते से खुश नहीं है। तुम जाओ और उनसे पूछो क्या उसे विजय का रिश्ता पसंद है या नहीं।
क्या बात है बेटा, तुम कुछ परेशान दिख रही हो, मुझे बताओ, मैं तुम्हारी परेशानी का हल निकाल कर देती हूँ। तुमने बिना सोचे समझे इतने अच्छे लड़के का रिश्ता इग्नोर कर दिया। हम गरीब है बेटा, हमारे घर अगर कोई इतना अच्छा रिश्ता लाया है तो हम उस रिश्ते को खुशी खुशी स्वीकार करेंगे। और ये लोग तो वो हैं जिन्होंने हमसे कोई डिमांड नहीं की। माँ, रिश्ते में कोई कमी नहीं है, ना विजय में कोई कमी है, लेकिन मैं सिर्फ अपने इस मोटापे से परेशान हूँ। वो पुलिस में है, अच्छी हाइट का है, स्मार्ट है और फिट भी है। दूसरी तरफ मैं हूँ जो ना सुंदर हूँ, ना अच्छी हाइट है मेरी, और ना ही मैं फिट हूँ, और साथ में मैं काली भी हूँ। और माँ, सबसे बड़ी बात यह है कि क्या पता विजय भी आगे जाकर मुझे हर्ट करे और मुझे नापसंद करे, इसलिए मैं विजय से शादी नहीं करूँगी। तो बेटा, हर्ट और नापसंद तो कोई भी कर सकता है। जिसको तुम दिल से पसंद आओगी वो तुम्हारा शरीर देखकर या तुम्हारा रंग देखकर तुम्हें नापसंद नहीं करेगा, फिर चाहे वो विजय हो या कोई और लड़का। रंजना के पिता विजय को बता देते हैं कि उनकी बेटी रेस्टोरेंट नहीं आएगी। फिर ऐसे ही समय बीतता है। फिर एक दिन रंजना विजय से शादी करने के लिए मान जाती है और फिर रंजना के माता पिता विजय से शादी करने के लिए विजय के माता पिता से मिलकर शादी की डेट फिक्स कर लेते हैं। कुछ दिनों बाद शादी होती है। हंसी माहौल का दिन होता है, सभी खुश होते हैं और रंजना बहुत अच्छे पार्लर से रेडी होकर अपने माता पिता के साथ मंडप में पहुंचती है। वहां दूसरी तरफ विजय रंजना को देखने के लिए बेचैन होता है और रंजना को देखते ही वो बहुत खुश हो जाता है और फिर वो दोनों सात फेरे लेकर पति पत्नी बन जाते हैं। उसके बाद रंजना के माता पिता रंजना की विदाई कर देते हैं। रंजना अपने ससुराल अपने पति विजय के साथ पहुंच जाती है और पहुंचते ही उसे उसके जेठानी की बुरी भली बातें सुननी पड़ती है। आ गई कल्लो रानी, आ जाओ, कब तक नई बहू की तरह खड़ी रहोगी? अब घर में आ ही गई हो तो आज से मेरा सारा काम तुम करोगी। जो काम मैं संभाला करती थी वो काम अब तुम संभाला करोगी और मुझे आराम करने को मिलेगा अब।
किस तरीके से बात कर रही हो भाभी? रंजना मेरी पत्नी है और मैं इसके लिए कुछ भी गलत बात नहीं सुन सकता।
कहा था ना मैंने तुमसे, इस कल्लो से शादी मत करो, लेकिन तुम्हें पता नहीं कौन सा भूत सवार था। एक तो ये काली है, ऊपर से मोटी पहलवान। <laughs> विजय की भाभी हमेशा से विजय की अच्छी नौकरी से जेलस होती थी, क्योंकि उसके खुद के पति के पास कुछ नहीं था। वो विजय की कमाई से घर का खर्चा चलता था। विजय बहुत ही पोलाइटली बात करता है अपनी भाभी से और उन्हें समझाता है।
भाभी, आप जिस भी तरीके से बात कर रही हो रंजना से, आज के बाद मैं ऐसा कुछ नहीं सुनूं। वह मेरी पत्नी है और वह मुझे वैसे ही पसंद है जैसे वह है। मुझे साफ दिल की लड़की चाहिए थी जो मुझे मिल गई।
तुम तो पहले दिन से ही शुरू हो गए और जोरों के गुलाम बन गए। आगे आगे देखो, वो तुम्हें अपनी उंगलियों पर नचाएगी। तुम भी याद करोगे कि तुम्हारी भाभी ने तुम्हें कुछ समझाया था। रंजना अपने पति विजय की बात सुन बहुत खुश होती है और मन ही मन सोचती है, माँ ठीक ही कहती थी कि अगर किसी को मुझसे प्यार होगा तो वो मेरे रंग या मेरे मोटापे से नहीं मतलब रखेगा, बल्कि वो मुझसे सच्चे दिल से प्यार करेगा।
और आज मेरी माँ की बात सच हो गई। मैं बहुत खुश हूँ कि मैंने अपने माता पिता के कहने पर विजय से शादी की, परंतु विजय की भाभी बहुत बेकार है। वो हमेशा मुझे गली के बच्चों की तरह ट्रीट करती रहेंगी। लेकिन कोई बात नहीं, विजय और विजय की माँ दोनों ही मुझे बहुत प्यार करते हैं। रंजना को अच्छा पति मिला, लेकिन रंजना को अच्छी जेठानी नहीं मिली, जिसके कारण वो अपने ससुराल में सुखी नहीं रह पाई। हमेशा रंजना को अपने शरीर के लिए और रंग रूप के लिए सुनना पड़ा। इसी तरह दिन बीत रहे थे और रंजना अपनी भाभी से हर कदम बनाने की कोशिश करती रही। रंजना समझदार और मेहनती लड़की थी। उसने ससुराल जाते ही अपनी सारी जिम्मेदारी सही ढंग से निभाई और अपने पति, सास ससुर और अपने जेठ जेठानी का खूब ख्याल रखा। परंतु ये बात रंजना की जेठानी को बिल्कुल अच्छी नहीं लगी कि वो ससुराल आते ही सबके मन को जीत ली, जिसके कारण सब रंजना को ही हर काम में बुलाया करते और घर की बड़ी बहू को कोई नहीं पूछता था। इसी तरह दिन बीत रहे थे। फिर एक दिन रंजना की भाभी रंजना के बनाए हुए खाने को खराब करने रसोई में जाती है और मन ही मन कहती है, आई बड़ी कल्लो, जब से यहाँ आई है तब से मेरा जीना हराम कर रखा है। अब मैं इसे मजा चखा कर ही रहूंगी। आज इसकी बनाई हुई सब्जी में नमक भर देती हूँ और इसको खूब खरी खोटी सुनाए। रंजना की भाभी रसोई में चुपके से जाकर रंजना के बनाए हुए खाने में मिर्च और नमक डालकर बर्बाद कर देती है और फिर हंसने लगती है। <laughs> आज तो मजा ही आ जाएगा खाने के टेबल पर, जब रंजना को सब सुनाएंगे तब मेरे दिल को सुकून पहुंच जाएगा। <laughs> शाम का समय होता है और सभी अपने अपने काम से वापस लौटते हैं। तब तक रंजना खाने के टेबल पर खाना लगा देती है और सभी को खाना खाने के लिए बुला लेती है। रंजना के बुलाने पर सभी टेबल पर खाना खाने आ जाते हैं और सभी खाना खाने के लिए बैठ जाते हैं। रंजना सभी को खाना परोस देती है। खाना काफी सुंदर दिख रहा था, जिस वजह से सब जल्दी से खाना खाते हैं। पहला निवाला खाते ही सभी निवाला थूक देते हैं। ये सब देख रंजना काफी हैरान होती है और कहती है, क्या हुआ माँ जी, क्या हुआ? और सभी ने खाना ऐसे क्यों थूक दिया? तुम भी खाकर देखो, तब तुम्हें अकल आ जाएगी। रंजना जैसे एक कोर खाती है, रंजना भी हैरान हो जाती है कि इतनी मिर्च कहाँ से आई। विजय के माता पिता बूढ़े होते हैं, जिसके कारण उन्हें तीखा खाना मना होता है और खाने में इतनी मिर्च देख और खाना इतना बर्बाद होता देख विजय को बहुत गुस्सा आता है। वो गुस्से में रंजना पर हाथ उठा देता है और ये देख रंजना रोने लगती है। वो रोते रोते घर से बाहर चली जाती है। चलते चलते वो एक पेड़ के नीचे बैठ जाती है और जोर जोर से रोने लगती है। <laughs> <laughs> मैंने तो इतना अच्छा खाना बनाया था, पता नहीं इतनी मिर्ची कैसे आ गई खाने में। मैं तो हमेशा से सबका भला करती आई, लेकिन मेरी एक गलती की वजह से आज मेरे पति ने मेरे ऊपर हाथ उठा दिया। मुझे पता है कि मैं सुंदर नहीं हूँ, मोटी हूँ, जिसके कारण विजय भी मुझसे परेशान होकर मुझे गुस्से से मारने लगे, वरना आज तक मुझे विजय ने कभी हाथ भी नहीं लगाया और अब मैं अपने ससुराल वापस लौटकर कभी नहीं जाऊंगी। रंजना ये सब रोते रोते बोल रही होती है कि तभी पेड़ में से आवाज आती है। मैं जादुई पेड़ हूँ, मुझे सब पता है बेटा, तुम्हें रोने की जरूरत नहीं। मैंने तुम्हारे जेठानी को खाने में मिर्च डालते हुए देखा था, उसी ने तुम्हारा बनाया खाना खराब किया। तुम चिंता मत करो बेटा, सब सही हो जाएगा। मैं तुम्हारी मदद करना चाहती हूँ। ये लो जादुई लहंगा, ये जादुई लहंगा तुम्हारी हर इच्छा पूरी करेगा। तुम जो भी इसे मांगोगी वो तुम्हें तुरंत ला कर देगी और जो भी विश तुम करोगी वो विश ये तुरंत पूरी करेगा। क्या सच में? इसका मतलब मुझे ये रहने के लिए घर भी दे देगा? हाँ, ये तुम्हें रहने के लिए घर भी देगा। अगर तुम्हें विश्वास नहीं तो अभी मांग कर देख लो। जादुई पेड़ की बात सुन रंजना जादुई लहंगे से बोलती है, हे जादुई लहंगे, मुझे रहने के लिए एक अच्छा घर दे दो, क्योंकि अब मेरे पास घर नहीं है। रंजना के बोलते ही जादुई लहंगे के आसपास स्पार्कल्स घूमते हैं और रंजना को वहीं एक अच्छा घर मिल जाता है। रंजना जादुई लहंगे से मिला इतना सुंदर घर देख बहुत खुश होती है और घर के अंदर जाती है और दूसरी तरफ जादुई पेड़ वापस से पहले जैसा हो जाता है। वाओ, ये इतना सुंदर घर, thank you जादुई लहंगा। अगर आज तुम ना होते तो मेरा क्या होता। तुमने मुझे वो सहारा दिया है जिससे मैं अपनी जिंदगी आराम से गुजार सकूंगी। रंजना जादुई लहंगे से अपने आप को सुंदर और फिट बना लेती है, जिसके बाद वो सबके साथ आराम से रह सकती है। अब रंजना बहुत ही फिट एंड फाइन बन जाती है और अब रंजना के पास बहुत सारे दोस्त भी हो जाते हैं और रहने के लिए घर भी मिल जाता है। और वो इसी तरीके से जादुई लहंगे का इस्तेमाल करके उससे ज़रूरत की चीज़ें समय समय पर मांग लिया करती और अब रंजना की ज़िंदगी में सब कुछ ठीक हो जाता है। फिर वो कुछ टाइम बाद विजय को भी अपने पास बुला लेती है और विजय के साथ हंसी खुशी रहने लगती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी ये कहानी, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और हाँ दोस्तों, अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे लाल बटन दबाकर अभी कर ले। तो मिलती हूँ आपसे फिर किसी नई कहानी के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। बाय बाय दोस्तों।